आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और आप सभी जानते हैं कि ये भोजपुरी सुपरस्टार हैं और आप देखेंगे कि बॉलीवुड में भी काम कर चुके हैं और आप देखेंगे साउथ की कई मूवियों में भी आप लोगों ने इन्हें देखा होगा। और आजकल आप लोग इन्हें राजनीति में भी देख रहे होंगे, क्योंकि हाल ही में जो आपके 2019 में लोकसभा चुनाव हुए थे ना, उसमें ये लोकसभा सदस्य बने हैं। कहाँ से? गोरखपुर से चुने गए हैं। इनका गोरखपुर संसदीय क्षेत्र है। जिस सीट से योगी आदित्यनाथ चुनकर आते थे ना, उसी सीट से ये चुनकर आए हुए हैं। तो आज आज हम लोग ravi kishan के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। इनका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या है, इनकी शिक्षा क्या है, और आप देखेंगे इनका फिल्मों में कैरियर किस तरह से रहा है, और राजनीति पर भी हम लोग बात कर लेंगे। आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने इन्हें देख भी रहे होंगे, ये हैं ravi kishan. अगर आप लोग कुछ और पिक्चर इनकी देखना चाहें तो आप देखेंगे कि इनका उत्तर प्रदेश से निकल के आते हैं और लखनऊ इसकी राजधानी है उत्तर प्रदेश की। और आप देखेंगे यहाँ आपको विधानसभा में 403 सीटें देखने को मिल जाएंगी, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं। ये ravi kishan की फैमिली है, परिवार है। और आप देखेंगे ये ravi kishan हो गए। तो अगर हम लोग ravi kishan के असली नाम की बात करें तो ravi kishan शुक्ला इनका नाम है पूरा, लेकिन आप सभी लोग इनके ravi kishan के नाम से जानते होंगे। इनका जो प्रसिद्धि का नाम है वो है ravi kishan. इनका निक नेम यानी कि उपनाम इनका बब्बू है। और ravi kishan का जन्म 17 जुलाई 1971 को कहाँ हुआ था? जौनपुर उत्तर प्रदेश में इनका जन्म होता है। और आप सभी जानते हैं कि 1971 वही साल है जब भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। किन किन के बीच? भारत और पाकिस्तान के बीच। और 1971 में आपने देखा होगा उस समय प्रधानमंत्री हमारी इंदिरा गांधी थी और पाकिस्तान की हार हुई थी इस युद्ध में, और बांग्लादेश एक नया देश बनकर आया था, यानी कि बांग्लादेश आज़ाद हो गया था। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो बीकॉम किए हुए हैं, यानी कि पढ़े लिखे हैं। Rizvi Rizvi college of art science and commerce Mumbai से इन्होंने अपनी शिक्षा ली हुई है। अगर हम लोग इनके पिता की बात करें तो पंडित श्यामा नारायण शुक्ला इनके पिता का नाम, जनावती इनकी देवी का देवी इनकी माता का नाम, प्रीति इनकी पत्नी का नाम है। इनकी संतानों यानी बच्चों की बात करें तो 3 बेटियां हैं और एक बेटा है। किसका? ravi kishan का। और व्यवसाय इनके काम की बात करें तो अभिनेता हैं, गायक हैं, और आप सभी जानते हैं कि राजनेता बन चुके हैं, पॉलिटिशियन भी हो चुके हैं। अगर हम लोग ravi kishan के फिल्मी करियर की बात करें, फिल्मों में सफर की बात करें तो ravi kishan ने अपनी फिल्म करियर की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में की थी और उनकी फिल्म, पहली फिल्म का नाम था पीताम्बर, पीताम्बर था, जो उसी साल रिलीज हुई थी। तब से अब तक अपने बेहतरीन अभिनय और सादगी से रवि किशन ने फिल्म उद्योग में भी बड़े पैमाने पर सम्मान अर्जित किया है। उन्होंने हिंदी, भोजपुरी के अलावा तेलुगु फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। और आप देखेंगे उनकी लोकप्रिय फिल्म तेरे नाम, फिर हेरा फेरी, आन, बुलेट राजा, रावण, रावण मोहल्ला अस्सी, एजेंट विनोद, जिला गाजियाबाद, घायल वंस अगेन। लोकप्रिय तेलुगु फिल्में देखेंगे तो रेस, गुर्रम, लाई, किक टू। और आप देखेंगे कि लोकप्रिय भोजपुरी फिल्में देखें तो राधे, ना घर के ना घाट के, सनकी दरोगा, लव राजनीति और कई इस तरह की इन्होंने मूवियाँ दी हुई है, अभी भी आती रहती हैं। बिग बॉस एक में आप देखेंगे बात और प्रतिभागी भाग लिया था इन्होंने, यहीं से उनकी टीवी रियलिटी शो में प्रसिद्धि पाने का सिलसिला चालू हो गया था। हालांकि वो बिग बॉस एक में विजेता नहीं बन पाए थे और तीसरे स्थान पर रहे थे, लेकिन जितनी पहचान उन्हें बिग बॉस की शो में मिली उतनी शायद किसी और शो में नहीं मिल पाई और यहीं से इनका नाम चारों तरफ सुनाई दिया था। और जैसा कि आपको बताया, तमिल, तेलुगु, मराठी, हिंदी, भोजपुरी जैसी कई भाषाओं में ये काम कर चुके हैं। अब बात आती है इनके रवि किशन के अगर राजनीतिक करियर की बात करें तो आपको बता दूं कि रवि किशन 2014 में कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाते हैं। और आप सभी को मालूम होगा कि 2014 में आपके लोकसभा चुनाव हुए थे, तो इसमें आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री, इस चुनाव के बाद प्रधानमंत्री मोदी बने थे, नरेंद्र मोदी साहब। और आप देखिए बीजेपी की काफ़ी अच्छी हवा चल रही थी उस समय। तो ये कांग्रेस की तरफ से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं और जौनपुर से कांग्रेस पार्टी ने चुनाव लड़ने का मौका मिला और उन्हें चुनाव में केवल बयालीस हज़ार सात सौ उनसठ वोट या कुल वोट का चार दशमलव पच्चीस प्रतिशत ही हासिल हुआ और ये चुनाव हार गए। फिर आप देखेंगे फरवरी 2017 में रवि किशन ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी और भारतीय जनता पार्टी यानी कि भाजपा में शामिल हो जाते हैं। फिर उन्हें 2019 के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से चुनाव लड़ने का मौका मिलता है और वह जीतकर लोकसभा सांसद यानी कि सदस्य बनते हैं। और आप सभी जानते हैं कि लोकसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोगों को वोटर सूची में नाम जोड़ चुका होगा और आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। तो यही कहानी अभी तक रवि किशन की कहानी, और आगे किस तरह से इन्हें राजनीति या मूवियों में सफलता मिलती है, क्या ये पद हासिल करते हैं, इसके लिए देखिए कोई हम लोग ज्ञाता भविष्यकर्ता तो है नहीं बताने वाले, तो इसके लिए यही रहता है कि आप लोग न्यूज़पेपर से जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए देश दुनिया में क्या हो रहा है, कहाँ क्या घट रहा है। और आजकल तो आप देखिए सोशल सोशल मीडिया पर भी काफ़ी एक्टिव हैं, वहाँ से भी आप लोग नेताओं के बारे में और सारी बहुत सारी जानकारियाँ इकट्ठी करते रहते हैं, जानकारी चलती रहती है आपको, ठीक है। और भी किसी के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा, उसका नाम भी, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।